हम्म तो practical है विभव मापी द्वारा सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करना। तो वही हम इसमें क्वेश्चंस देखेंगे कुछ बेसिक बेसिक है ना, जो पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं विभव मापी द्वारा सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करना है। तो विभव मापी क्या होता है विभव मापी? तो विभव मापी पहले क्या कार्य करता है? तो जो दो बिंदुओं के बीच परिपथ में किन्हीं दो बिंदुओं के बीच हमको विभवांतर ज्ञात करना है तो किसकी सहायता से ज्ञात करेंगे? विभव मापी। नाम से स्पष्ट है, विभव मापी विभव मापने का काम करता है। विभव मापन हेतु विभव मापी व वोल्ट मीटर में से कौन सा उपकरण श्रेष्ठ है? तो देखिए कौन सा है। विभव मापी अधिक श्रेष्ठ है क्योंकि वोल्ट मीटर उच्च प्रतिरोध के होते हैं, इसमें कुछ न कुछ धारा अवश्य प्रवाहित होती है। कहने का मतलब उतनी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं आएगी जो विभव मापी के द्वारा आएगी। इस कारण वास्तविक विभव के मान में कमी आती है। अतः जब कि विभव मापी शून्य विक्षेप विधि पर आधारित होता है, इसमें कोई भी धारा प्रवाहित नहीं होती है, यानी कि हमको ज़्यादा एग्जैक्ट वैल्यू मिलेगी विभव मापी की सहायता से बनिस्पत वोल्ट मीटर के। ठीक है, आगे देखते हैं सेल का आंतरिक प्रतिरोध क्या होता है। जब सेल को बाह्य प्रतिरोध से जोड़कर धारा प्रवाहित की जाती है तो सेल के विद्युत अपघट्यों में आयनों के प्रवाह में अन्य अणुओं से जो टक्कर होती है उसके कारण जो उसमें बाधा उत्पन्न होती है, यह उसे सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहते हैं। बाह्य प्रतिरोध से हमने जैसे ही जोड़ा तो धारा प्रवाहित होगी। इसके अंदर जब विद्युत अपघट्य के जो आयन होते हैं उसके प्रवाह में जब प्रवाह होगा तो अन्य अणुओं से टकराव होगा और उसके कारण जो बाधा उत्पन्न होगी उसे सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहा जाएगा। क्लियर है? सेल का आंतरिक प्रतिरोध किन किन बातों पर निर्भर करता है? तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध विद्युत अपघट्य की प्रकृति पर, इलेक्ट्रोडों के बीच दूरी पर, बीच में जो डिस्टेंस होती है उनके इलेक्ट्रोडों के, जैसे कोई भी ने ये सेल के अंदर जो दो इलेक्ट्रोड हैं तो उनके बीच में कितना डिस्टेंस रखा गया उसके ऊपर, विद्युत अपघट्य में डूबे हुए भाग के क्षेत्रफल पर। अब जैसे ये विद्युत अपघट्य में जैसे ये कोई लिक्विड है वो, उसके अंदर इलेक्ट्रोडों के डूबे हुए भाग के अंदर कितना इलेक्ट्रोड का कितना भाग अंदर डूबा हुआ है अंदर, उसके ऊपर, और सेल से प्रवाहित धारा पर, और आगे कुछ नहीं आ रहा हो तो आदि <laughs> यानी अन्य और भी है, नहीं समझ में आएगा तो आदि लिखेंगे लास्ट में। हम्म आगे देखते हैं, क्या सेल के टर्मिनल की विभवांतर व विद्युत वाहक बल भिन्न भिन्न है? तो देखना आप E बराबर I R plus I R, यानी कि I R क्या है यहाँ पे, V बराबर I R ओम के नियम में हम पढ़ चुके हैं, है ना। और उस I R की जगह हमने क्या लिखा है यहाँ पे, ओम के नियम से V, तो E बराबर V प्लस I R, यानी कि विभवांतर और विद्युत वाहक बल भिन्न है और उसमें V में जब विभवांतर में हम I R को जोड़ते हैं तो हमको क्या मिलता है, हमारा विद्युत वाहक बल E मिलता है, है ना। आगे देखते हैं विभव पतन किसे कहते हैं। किसी तार को, यानी कोई भी तार लिया है हमने ए बी, उसको बैटरी से जोड़ा, ए को हमने पॉजिटिव से और बी को हमने नेगेटिव से। स्थिर मान की धारा प्रवाहित करने पर ए बी तार पर विभवांतर उत्पन्न होता है। तो तार ए से लेके बी की ओर जब ले जाते हैं तब विभवांतर घटता है, इसे ही हम विभव पतन कहते हैं। यानी कि आप ए से बी की ओर तार को ले जा रहे हो तो वो जो डिस्टेंस के कारण विभवांतर हमारे घट रहा है उसे हम क्या कहेंगे, विभव पतन। यानी नाम से स्पष्ट है पतन यानी कि कमी होगी। आगे देखते हैं विभव प्रवणता। तार की एकांक लंबाई पर विभव पतन को विभव प्रवणता कहते हैं। अब जो हो रही है उसकी एकांक लंबाई पर आप जब विभव पतन को देखोगे तो वो जो एकांक लंबाई पर वो जो विभव पतन हो रहा है वो उसकी विभव प्रवणता कहलाएगी। विभव प्रवणता कहते हैं फाई बराबर वी अपॉन एल, इसका मात्रक क्या हो गया, वोल्ट अपॉन मीटर। वही है, आप देख सकते हैं वी का मात्रक वोल्ट, एल क्या है लंबाई, लंबाई का मात्रक मीटर, तो वोल्ट अपॉन मीटर। धारा नियंत्रक की सहायता से इसे का मान नियंत्रित किया जा सकता है। चलो ठीक है, अच्छी बात है। हम्म, बस इतने ही इसमें। आगे देखते हैं नेक्स्ट practical में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक मस्त रहो, बिंदास रहो, पढ़ते रहो।